बुढ़ापे से बचने के लिए और शरीर जैसा है वैसा ही ताउमर रखने के लिए मरते दम तक आपका शरीर ऐसा ही बना रहे इसके लिए हमारे रिशी मुनी क्या करते थे एक लंबी दीर्ग आईयू के लिए वह प्रणयाम कौन सा करते थे, कौन सी योगिक एक्सरसाइस करते थे, जिसने की उनकी उमर थम जाती थी तो आज की वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा, तो अगर आप चनल पर नए है, तो चनल को सब्सक्राइब जरूर देखिए हमारे शरीर में दस प्रकाड के प्राण कार्य कर रहे होते हैं, जिन पर आपको विजय प्राप्त करनी होती है अगर आप दस प्राणों पर विजय प्राप्त नहीं कर पाते हैं, प्राण, अपान, व्यान, उदान और समान ये तो हमारे महा प्राण है इनके ही कुछ उपप्राण हमारे श्रीर में कार्य कर रहे होते हैं जैसे कि नाग, कूर्म, करकल, देवदत और धनंजे ये हमारे उपप्राण होते हैं जो श्रीर के भारी अंगों पर, उपरी अंगों पर कार्य कर रहे होते हैं हमें सिर्फ अपने महाप्राण जो हिर्दय परदेश में कार्य करता है उस पर विजय प्राप्त करनी होती है तो महाप्राण पर विजय प्राप्त करने के लिए हमें कौन सा अभ्यास करना चाहिए तो आज की वीडियो में हम यही सीख तो जब आप किसी भी एक्सराइज को कर लेते हैं जैसे कि सूरे नमस्कार, अस्टांगा सिरीज, विन्यासा कुछ भी करके आप स्ट्रेचिंग एक्सराइज करके सुक आसन में बैड जाएं कमर गर्दन को सीधा रखते हैं दोनों हातों को घुटने पर रखना है अब लंबा घेरा स्वास भरना है और होल्ड रखना है जितनी देर तक आप स्वास को भीतर रोक सकते हैं, चेस्ट में रोक सकते हैं उतनी देर तक होल्ड करें, काउंटिंग करें, सैकिंड काउंट करें आप मिनट तक भी कर सकते हैं जितने आप टाइमिंग के साथ इसको count करें और फिर exhale करें फिर से inhale करें, hold रखें और फिर exhale करें इसी प्रकार आप inhale करें, hold करें और फिर exhale करें और धीरे भीरे इसकी टाइमिंग को बढ़ाते जाएं कुछ टाइम बाद आपकी जो टाइमिंग होगी वो 10 मिनट से 20 मिनट के बीच पहुंच जाएगी बहुत ही आसानी से और जब आपकी 20 मिनट तक टाइमिंग होँच जाएगी है प्रित को होल्ड करने की तो आप अपने प्राणों पर विजय प्राप्त कर लेते हैं बहुत ही आसानी से मगर इसके लिए एक लंबा समय लगता है जैसा कि कहा गया है सातू दीर्ग काल निरंतरे सतकारा सेवितो द्रड़ भूमी जब आप एक लंबे समय तक किसी भी कारे को करते हैं तो आप उसमें पारंगत हासिल कर लेते हैं आप उस पर विजय प्राप्त कर लेते हैं तो इसी प्रकार आप इस अप्यास को करते करते जाएए और आप एक समय आएगा जिसमें आप इस पर विजय अप्राप कर लेंगे तो इसी के साथ ही हमें थोड़ा भूत खान पान पर भी ध्यान रखना होता है जैसे कि आपको तामसिक भोजन से बचना है अधिक छारिये तिक्त कटू और अमलिये ऐसे भोजन से बचना है कड़वी चीजें ना खाएं ज्यादा तला भुना हुआ भोजन ना लें जिससे कि आपके शरीर को हानी हो सकती है और साती सात में आप अपने शेहत का भी ध्यान रखते हुए भोजन को ग्रैन करें तो आज का हमारा भ्यास बस इतना ही था तब तक के लिए ग्यादीजिए धन्यवाद